ते पहर में हम न हो फ्रस लेस न कंप्यूटरण सम्झेट इब और कंफ प्रस लेसं कमप्युटर सिस्टंब म्हाँ कर फूर्ट इसमें हम मॉडल कोश्द पेपर हमारा पेज चंबर 96 में 6th मंत्र एक्जामिनेशन यारी कि आपके हाफ फली तक जितना आपका स्लेबर्स आएगा उसे से रिलेटेड हम इसमें कोशन्स कर रहे हैं और मैं आपको कुछ कोशन्स दे रही हूं जिससे क्या आपका क्या हो जाएगा रिवाइज भी आपका साथ साथ होगा तो लास्ट वीडियो में यह आपका पेज नंबर 96 और 97 में फिल्द ब्लैंक में आपको दिये थे तो यहाँ देखे मॉडर कोर्शन पेपर है आपका 123 लेसन है पेज नंबर 96 और 97 पेला फिल्द ब्लैंक है आपका instructions that make the computer operational are termed as system software यहाँ आपका system software है यानि कि आप जो computer को operational बनाता है जो भी भी आप computer को कोई instructions देते हैं कुछ काम करने के लिए क्याते हैं तो वो किसके थूर होता है वो कौन करता है और उस definition को हम क्या कहेंगे system software system software आपको पता है कि आपके hardware and software को coordinate करते हुए उनके mail जोल को करते हुए कोई भी आपका क्या होता है computer में work होता है अगर hardware का एक भी पार्ट निस है या कम software में कोई problem है कोई part उसका खराब हुआ है या नहीं है तो आपका computer work नहीं कर पाएगा तो system software उसको यही है कि आपके जो computer system है उसको क्या करता है वो manage करता है ठीक है next है आपका full form बताने है आपने गीगो गीगो की full form है आपका garbage in and garbage out थर्ड है आपका computer gives correct output when correct data and correct instruction given to it are correct computer आपको तब ही सही result देगा सही output आपको देगा जब आप उसमें सही data देगे और सही instruction यानि कि सही काम करने के लिए से कहा जाएगा तब ही वो आपको सही result आपको देगा next है आपका output that computer provide us after processing the data is called information जब आप computer में कोई काम करने के लिए से कहा जाता है कोई instruction दी जाती है कोई command दी जाती है तो उसमें जब processing हो जाती है काम उसमें done हो जाता है काम हो जाता है आपको जो result दिखता है जो आपको result show होता है उस result को हम क्या कहेंगे information next है आपका multiple items can be selected from check box list आपको पता है कि जो आपकी check box list है उसमें आप एक समय पे बहुत सारे items या बहुत सारी चीज़े आप उसमें क्या कर सकते हैं एक समय पे आप अपने काम के एक ordering उसमें select कर सकते हैं तो यह आप note कर लीजे और check कर लीजे देखे कुछ को आपके next fill the blanks है जो आप revise करेंगे पहला है आपका using dash value can either be increased or decreased by clicking the mouse हम किसका यूज करते हैं जब हम अपनी value को किसी भी तरिकी की value है चापके date of birth है या आपके month है या आपके weeks है या आपके years है उनकी value को उनके आगे बढ़ाने के लिए या उसको कम करने के लिए घटाने के लिए हम क्या यूज करते हैं माउस को क्लिक करते हैं आपको बताना है next है dash and dash are the two types of menus that get displayed in windows जबी भी आपको ए प्रोग्राम open करते हैं तो जो उसकी window आपके सामने show होती है screen पे तो दो तरीके की menu आपको दिखाई देते हैं वो menu आपने बताने है menu में आपकी बहुत सारी commands होती है बहुत सारी options आपके होते हैं जिनको select करते next question है आपका ये एक question है आपके हाँ पर देख लीजिए if we add 7 and 8 we get 15 what is data information and processing in it यहाँ पर देखे अगर हम 7 और 8 को plus करते हैं जोडते हैं और हमें 15 मिलता है तो आपको बताना है कि इसमें data क्या चीज होई 7, 8, 15 में data क्या है आपका information आपको क्या मिली and processing इसमें क्या हुआ तो ये 3 चीज़े आपने इसमें बतानी है तो ये 3 questions आपके है और 1 question है आपका इसे आप करेंगे प्राय करिए इसको करने का so thank you class